महराश्ट के औरंगबाद में हुई हादसे ने पूरे देश को जगजोर दिया रेलवी ट्रेक के सहारे चलकर अपने घर जा रहे सूलहे मजदूरों को मालगाडी ने रौंद दिया लेकिन इस हादसे के बाद भी देश के दूसरे हिस्सों में अपनी मौत की परवाह किये बिना प्रवासी मजदूर रेलवी ट्रेक के सहारे चलने को मजबूर है ये तस्वीरें दिल्ली से महज 60 किलोमीटर दूर हापुर की हैं जहां इस मजदूर परिवार को हरियाना से उत्तराखंड के रुद्रपूर जाना है परिवार के पास ना तो खाने के लिए पैसे हैं ना जाने के लिए कोई साधन लेकिन ये लोग चार दिन से लगातार पैदल ही चल रही हैं हरियाना से हापुर तक का सफर इस परिवार ने रेलवेट ट्रेक के सहरे चार दिनों में पूरा किया है इस मजदूर परिवार ने ना तो दो दिन से कुछ खाया है ना ही रास्ते में खाने को मिला है बस बिस्किट और पानी से ही मासूम बच्चों का पेट भर रही है इतना ही नहीं भोके प्यासे कई दिन से पैदल चलते चलते मजदूरों और छोटे-छोटे मासूम बच्चों के पैरों में छाले भी पड़ गए है तो आपके साथ छोटे-छोटे बच्चे आप पट्री पारी हो और कोई हाथसा हो जाए तो फिर आपको डर नहीं लगा रहा क्या रेलवे ट्रेक पर चलकर घर जा रहे लोगों का कहना है कि सड़क से पोलिस नहीं जाने दी जिसकी वजह से वो रेलवे लाइन पर चलकर ही घर जा रही है वहीं रेल्वे करमचारियों ने बताये कि मना करने के बाद भी लोग रेल्वे लाइन से जा रही है जिसे उनकी जान को खत्रा है क्योंकि इस लाइन पर लगातार माल गाड़ी चल रही है कॉरोना वैरिस की वजह से लगे लोग डाउन के कारण देश भर में मजदूर फसे हुए है लोग डाउन में काम नहीं मिलेने की वजह से उन्होंने काफी परेशानी का सामने करना पड़ रहा है कई जगह से हजारों की संख्या में मजदूर पैदल ही अपने गाउं घर की और निकल रही है हाला कि बाद में सरकार ने मजदूरों को ट्रेन से घर वापस भेजना शुरू किया लेकिन अभी भी बड़ी संख्या में मजदूर पैदल साइकल से ही हजारों सेक्डों किलोमीटर चल कर घर जाने को मजबूर है इन मजदूरों की चुनावों के वक्त रैली में बात होती है लेकिन सरकारें इन मजदूरों के लिए कितनी गंभीर है ये तस्वीरें खुद बया कर रही है पंजाब के सिरी टीवी के लिए हापुर्ट से नदीम एहमत की रिपोर्ट